बोर्ड परीक्षाएँ कक्षा दसवीं और कक्षा बारहवीं के लिए छात्रों के प्रैक्टिकल मार्क्स की एंट्री कैसे करें, इस संबंध में कुछ शिक्षक साथियों के प्रश्न आ रहे थे। तो आज हम देखेंगे कि छात्रों की जो प्रैक्टिकल मार्क्स हैं, इनकी एंट्री हम कैसे कर सकते हैं। इसमें बता दें कि प्रैक्टिकल मार्क्स की जो एंट्री है, इसकी प्रोसेस सेम वैसे ही है जैसे पूर्व में हमने quarterly exam, half yearly exam या फिर प्री बोर्ड एग्जाम के जो मार्क्स की एंट्री किया था, लगभग वैसे ही इसकी भी प्रोसेस इसमें दी गई है। इसके लिए सबसे पहले आपको किसी भी ब्राउजर में M P B S C M P online की जो वेबसाइट है, इसे ओपन कर लेना है। इसके लिए आपको एड्रेस बार में टाइप करना है M P B S C dot M P online dot G O V dot in. इतना टाइप करके इसे सर्च कर लें। सर्च करने पर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। अब राइट कॉर्नर पर जो साइन इन का ऑप्शन दिया गया है, इस पर क्लिक करके आपको अपने स्कूल का कोड और पासवर्ड की सहायता से इसमें लॉगिन हो जाना है। जैसे ही हम इसमें लॉगिन होंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस हमारे सामने आ जाएगा, जहां पर आप देख सकते हैं प्रायोगिक परीक्षा प्रैक्टिकल एग्जाम मार्क्स एंट्री एक ऑप्शन दिया गया है। तो मार्क्स की एंट्री जो प्रैक्टिकल एग्जाम है, इनके मार्क्स की एंट्री करने के लिए हमें इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो एक नया पेज ओपन होगा, जहां सबसे पहले हमें क्लास सेलेक्ट करना होगा। तो जिस क्लास के छात्रों के प्रैक्टिकल मार्क्स की आप एंट्री कर रहे हैं, वो क्लास आप यहां से सेलेक्ट कर लें। इसके उपरांत रेगुलर या प्राइवेट जो ऑप्शन है वो आपको सेलेक्ट करना होगा। इसके पश्चात हमें सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है। तो टेंथ की यदि हम बात करें तो टेंथ में साइंस सब्जेक्ट रहता है, तो आप साइंस सेलेक्ट कर सकते हैं। या ट्वेल्थ की यदि हम बात करते हैं तो ट्वेल्थ में जो सब्जेक्ट आपकी शाला में है वो सभी सब्जेक्ट यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे। जैसे आप देख सकते हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी सभी सब्जेक्ट जो है वो यहाँ पर शो हो जाएंगे। तो जिस सब्जेक्ट की आपको एंट्री करना हो वो सब्जेक्ट आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। इसके उपरांत सीरियल नंबर मिलेगा, तो सीरियल नंबर पर क्लिक करके आपको सीरियल नंबर सेलेक्ट कर लेना है और सीरियल नंबर सेलेक्ट करने के उपरांत सबमिट इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपकी शाला से संबंधित सारी जानकारी यहाँ पर ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पर जो मार्क्स की एंट्री करने के ऑप्शन है, सामान्य ऑप्शन है। जैसे हम पेज को नीचे स्क्रॉल करते हैं और इसमें हम देखेंगे कि छात्रों के रोल नंबर दिए गए हैं और रोल नंबर में आप देखेंगे कि एक बॉक्स सामने दिया गया है, तो इस बॉक्स में छात्रों के प्राप्तांक लिखना है। लेकिन यहाँ पर आपको कुछ सावधानी रखना होगा, जल्दबाजी में बिल्कुल भी आप काम ना करें, सावधानी से और पूरी तरह से समझने के पश्चात ही आप इसमें मार्क्स की एंट्री करें। अब समझने के लिए आप देखेंगे कि इसमें निर्देश भी दिए गए हैं, जैसे इसमें अधिकतम अंक दिए गए हैं, अधिकतम अंक तीस है और न्यूनतम अंक जीरो, अर्थात जीरो अंक आप न्यूनतम दे सकते हैं और अधिकतम जो अंक है तीस। अब एंट्री करने में हमें कौन-कौन सी सावधानी रखना है, तो इसे चेक करने के लिए जो मैसेज का आइकॉन बना है इस पर आप क्लिक करें तो यहाँ पर निर्देश आ जाएंगे। जैसे इसमें पहला निर्देश है, प्राप्तांक अंक केवल अंक के रूप में ही प्रविष्ट करें, तो यहाँ पर केवल अंक हमें फिल करना है। अब इसमें अन्य और भी निर्देश दिए गए हैं, जैसे इसमें सेकंड है, कि यूएफएम प्रकरणों के लिए केवल यू की प्रविष्टि करें, अर्थात यहाँ पर यूएफएम का जो प्रकरण है वो यदि हो हमारी शाला में तो केवल यू हमें प्रविष्ट करना है। इसी प्रकार जो अगला निर्देश है कि यदि छात्र एब्सेंट है तो ऐसे छात्रों के लिए ए की प्रविष्टि करें। तो इस बॉक्स में यदि कोई छात्र एब्सेंट है तो केवल ए हमें फिल करना है और एनआर प्रकरणों के लिए केवल एन की प्रविष्टि करें। तो इस प्रकार से चार निर्देश और जो पांचवा निर्देश है, अंक भरने के बाद ध्यानपूर्वक सुनिश्चित करें एवं उसके बाद सेव करें। तो आपने जो अंक फिल कर दिया तो एक बार रिवाइज कर लें और अच्छे से चेक कर लें और आप संतुष्ट हो जाएँ, इसके बाद ही आपको सेव करना है और इसका प्रिंट निकालना है। तो इस प्रकार से जो निर्देश इसमें दिए गए हैं कि हमें सावधानी से काम करना है, अंकों की जब हम प्रविष्टि कर लें तो इसकी एक बार पुनः हम जांच कर लें और 100% श्योर हो जाने के पश्चात ही हमें इसमें सेव करना है और इसके उपरांत अंत में हमें फाइनल लॉक करना होगा। अब यहाँ पर ध्यान दें, रेड में भी लिखा हुआ है, यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं कि फाइनल लॉक करने के बाद ही प्राप्तांक अंक मान होंगे, अर्थात आपने अंकों की प्रविष्टि कर दिया, इसके पश्चात अंत में आपको फाइनल लॉक भी करना होगा, तभी ऑनलाइन जो आ, हमने अंक प्रविष्ट किए हैं वो मान होंगे। तो इस प्रकार अंकों की प्रविष्टि करते समय हमें सावधानी रखना है। अब इसमें नीचे आप देखेंगे कि सेव का ऑप्शन भी दिया गया है, साथ में आपको प्रचार का नाम लिखना है, संबंधित शाला के बाह्य परीक्षक का नाम लिखना है और डेट आपको इसमें फिल करना है। डेट का ऐसा है कि जिस डेट में इसे ओपन करेंगे वो डेट आपको यहाँ पर शो हो जाएगी। इसके उपरांत बाह्य परीक्षक फोटो आईडी अपलोड करें। अब जो फोटो आईडी है इसमें स्पष्ट रूप से बताया गया है कि आधार कार्ड को छोड़कर, आधार कार्ड को छोड़कर अन्य जो आईडी है बाह्य परीक्षक की फोटो आईडी, इसे आपको अपलोड करना है और इसका जो साइज है मिनिमम 50 केबी और मैक्सिमम 100 केबी का होना चाहिए और फॉर्मेट इसमें दिया गया है ओनली जेपीजी फॉर्मेट, तो यहाँ पर हमें ध्यान रखना है। इसी प्रकार डीओ द्वारा जारी बाह्य परीक्षक नियुक्ति पत्र अपलोड करें। यहाँ पर जो बाह्य परीक्षक आएंगे उनका नियुक्ति पत्र भी आपको अपलोड करना है और इसे भी जेपीजी फॉर्मेट में कम से कम 50 केबी और अधिकतम 100 केबी में इसमें अपलोड करना है। इसके उपरांत सेव मार्क इस ऑप्शन पर क्लिक करें, लेकिन सेव मार्क पर क्लिक करने से पहले आप एक बार संतुष्ट हो जाएं और अच्छे से अंकों की जांच कर लें कि आपने जो अंक फिल किए हैं संबंधित रोल नंबर के छात्र के ही हैं। और इसके उपरांत आपको फाइनल लॉक करना होगा। अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि फाइनल लॉक बटन पर क्लिक करने के पश्चात अंकित प्राप्तांक अंकों में कोई त्रुटि सुधार नहीं होगा, अर्थात आप अंकों में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं कर पाएंगे। सेकंड जो है कि कृपया प्राप्तांक अंक फाइनल लॉक करने के बाद प्रिंट आउट निकालें, अंतिम दिनांक के पश्चात प्रिंट करने की सुविधा उपलब्ध नहीं रहेगी, तो इसका प्रिंट आउट भी लेकर जरूर रख लेना है। अंतिम दिनांक के पश्चात इसका प्रिंट आउट आप नहीं ले पाएंगे। तो इस प्रकार एमपी ऑनलाइन की वेबसाइट में हम कक्षा 10वीं और 12वीं के छात्रों के जो प्रैक्टिकल मार्क्स हैं इनकी एंट्री कर सकते हैं।
ये थी प्रैक्टिकल मार्क्स की एंट्री के संबंध में एक महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारी के साथ में अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।